प्यारे बच्चों, JCERT और JAC द्वारा मॉडल प्रश्न पत्र Class 12 का जारी कर दिया गया है। बहुत सारे बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था कि हिंदी इलेक्टिव का मॉडल प्रश्न पत्र का आंसर तैयार कर दीजिए। तो मेरे अभिन्न मित्र श्री नरेंद्र नाथ यादव, जो पीजीटी शिक्षक हिंदी के हैं, पाकुड़ जिला में पदस्थापित हैं, तो उन्हीं के सहयोग से मैं ये आंसर तैयार कर पाया हूँ। अपने चैनल Economics+ पर यदि आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को दबा लें। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के बीच शेयर करें ताकि वो भी इससे लाभान्वित हो सके। तो चलिए आज हम लोग कुछ नया सीखते हैं। तो हिंदी ऐच्छिक सेट 4 का हम लोग क्वेश्चन में आते हैं। तो इस गद्यांश को पढ़ना है और इसी से सवालों के हल देना है। तो पहला क्वेश्चन है, धर्म किस तक पहुंचने का साधन है? तो यहाँ पर लिखा हुआ है सभी धर्म हमें एक ही ईश्वर तक पहुंचाने के साधन है। तो यहाँ हो जाएगा सी ऑप्शन, ईश्वर। दूसरा है, धर्म के प्रति अंधता कैसे मिटती है? तो दूसरों धर्मों के प्रति समभाव रखने से धर्म का क्षेत्र व्यापक बनता है, हमारे धर्म के प्रति अंधता मिटती है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी है, सभी धर्मों के प्रति समान भाव से। तीसरा है, धर्म का क्षेत्र कैसे व्यापक बनता है? तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, दूसरों धर्मों के प्रति भी समान समभाव रखने से। लेखक विविध धर्मों के बीच कैसे तत्व की खोज करने का प्रयास करता है? तो यहाँ हम लोग देख सकते हैं इसका आंसर डी होगा, जो सभी में सहनशीलता की भावना विकसित करता हो। यहाँ पर लिखा हुआ है, धर्मों में ऐसे तत्व को खोजने का प्रयास करता है जो विभिन्न धर्मों के अनुयायियों के मध्य सहनशीलता की भावना को विकसित कर सके। तो इसलिए इस चौथा का आंसर हो जाएगा आपका डी। अब हम लोग अगला चलते हैं, इसको पढ़ना है और इसी से फिर क्वेश्चन को हल करना है। तो पांचवा क्वेश्चन है, मछेरे द्वारा फेंके हुए जाल को समेटते हुए देखकर कवि को किसकी याद आती है? तो यहाँ लिखा हुआ है, स्व याद हो आता है जो कभी समाज, गांव और परिवार की बृहत्तर परिधि में। तो यहाँ पर स्व की। छठा का है, अपने स्व की परिधि में समाहित था। तो क्या था? तो यहाँ पर लिखा हुआ है, जो कभी समाज, गांव और परिवार की बृहत्तर परिधि में समाहित था। तो यहाँ पर समाज भी है, गांव है, परिवार है, तो ये सभी आंसर हो जाएगा। मनुष्य दिन पर दिन, मनुष्य दिन पर दिन होता जा रहा है, क्या हो रहा है? आत्मकेंद्रित। मछेरे का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो मछुआरा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन संचार प्रक्रिया का तत्व नहीं है? तो संपादन संचार प्रक्रिया का तत्व नहीं है। कक्षा में होने वाली चर्चा या विचार विमर्श किस प्रकार का संचार है? तो कक्षा में जब विचार विमर्श होता है तो बहुत सारे समूह काम करते हैं, बहुत सारे बच्चे उसमें भाग लेते हैं और डिबेट करते हैं, तो ये हो जाएगा समूह संचार। चौ ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जनसंचार का एक प्रमुख कार्य नहीं है? तो जनसंचार का प्रमुख कार्य नहीं है संपादन करना। भारत में प्रकाशित होने वाली प्रथम अखबार बंगाल गजट का प्रकाशन वर्ष है तो 1780 ईस्वी। भारत में छपने वाले प्रथम हिंदी अखबार का क्या नाम है? तो उदंत मार्तंड। दूरदर्शन के कार्यक्रमों की गुणवत्ता में सुधार के लिए इंदिरा गांधी ने किस वर्ष प्रोफेसर पीसी जोशी की अध्यक्षता में एक समिति गठित की थी? तो 1980 ईस्वी में। पंद्रह है, निम्न में से कौन सा कथन प्रिंट मीडिया की विशेषता प्रकट करता है? तो प्रिंट मीडिया की विशेषता ये सभी प्रकट करते हैं, मतलब ए, बी और सी तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। बस्ते का बढ़ता बोझ किस प्रकार का फीचर है? तो बस्ते का बढ़ता बोझ हो गया कि बच्चा जब स्कूल जाता है, छोटा रहता है तो उसका बैग में किताब कम रहता है, जैसे जैसे वो बड़ा होता है उसका बोझ बढ़ता जाता है, तो यह हो जाएगा जीवन शैली फीचर का। सत्रह है, निम्न में से कौन सा कार्य संपादक का नहीं है? तो संपादक का कार्य क्षेत्र से खबरें इकट्ठा करना नहीं है, तो सत्रह का सी हो जाएगा। अठारह है, निम्न में से कौन अच्छे आलेख की प्रमुख विशेषता है? तो अच्छे आलेख की प्रमुख विशेषता ए बी सी, मतलब तीनों है, मतलब ये सभी, डी आंसर सही है। पाठ्य पुस्तक में ये पैसेज दिया हुआ है और इसी से फिर हम लोग को सवाल को हल करना है। तो किस चीज़ के लिए लोग दूसरों के सामने हाथ फैलाते हैं? तो यहाँ लिखा पच्चीस पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए जो जान लेता हूँ, तो यहाँ पर सब चीज़ है, तो ये सभी हो जाएगा। प्रस्तुत पंक्तियाँ किस कविता से ली गई है? तो एक कम से ली गई है। काव्यांश में कवि ने किन के प्रति अपनी सहानुभूति प्रकट की है? तो ईमानदार के प्रति। आज़ादी के बाद लोग विभिन्न तरीके अपनाकर क्या बन गए? तो आत्मनिर्भर, मालामाल, गतिशील, मतलब ये सभी, डी आंसर सही है। तेईस है, वसंत आया कविता के आधार पर बताइए कि आज मनुष्य और प्रकृति के बीच का संबंध कैसा हो गया है? तो संबंध टूट गया है। तोड़ो किस प्रकार की कविता है? तो उद्बोधन परक कविता है। पच्चीस है, जीवन के अंतिम मोड़ पर देवसेना द्वारा ठुकराए ठुकराने के पश्चात स्कंदगुप्त कौन सा व्रत लेता है? तो आजीवन अविवाहित रहने का। छब्बीस है, कवि ने अपनी पुत्री का तर्पण किस प्रकार किया? तो अपने समस्त पुनीत कर्मों को पुत्री को अर्पित कर।
गीत गाने दो मुझे कविता में कवि का क्या संदेश देना चाहते हैं? तो निराशा से आशा का संचार करना चाहते हैं। इस गद्यांश को पढ़ना है और इससे सवाल का हल करना है। 28 नंबर क्वेश्चन है, प्रस्तुत पंक्तियाँ किस लघु निबंध से ली गई है? तो यह लिया गया है घड़ी के पुर्जे। कान ढलकाकर का अर्थ है तो कान खोलकर। लेखक ने किसका रहस्य जानने के लिए घड़ी के पुर्जे का उदाहरण लिया? तो धर्म का। उपयुक्त गद्यांश के लेखक कौन है? तो पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी। बत्तीस है, रामचंद्र शुक्ल के पिताजी किस भाषा के अच्छे ज्ञाता थे? तो फारसी भाषा के। प्रधानाध्यापक के एकमात्र पुत्र की आयु थी आठ वर्ष। ना आगे नाथ ना पीछे पगा का क्या अर्थ है? तो कोई जिम्मेदारी ना होना। अफ्रो एशियाई लेखक संघ के सम्मेलन में भाग लेने वाले भारतीय प्रतिनिधि मंडल में निम्न में से कौन नहीं थे? तो रामचंद्र शुक्ल नहीं थे। आज का कबूतर अच्छा है और कल के मोर से का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है वर्तमान भविष्य से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सुभागी किसकी पत्नी थी? सुभागी भैरव की पत्नी थी। तुम खेल में रोते हो या किसका कथन है? तो यह घीसू का कथन है। सूरदास किस अंग से दिव्यांग थे? तो वह दृष्टिहीन था, मतलब डी आंसर सही है। लास्ट क्वेश्चन है, सूरदास से संबंधित कौन सा कथन सही है? तो सूरदास में अधम्य जीव जीवसा और संघर्ष का भाव था, बी ऑप्शन सही है। तो ये ये मॉडल समाप्त हो गया। अब हम लोग सेट चार के प्रश्नों का हल देखेंगे। तो इस कहानी को पढ़ना है, गद्यांश को, और इससे सवाल को हल करना है। अनुशासन का अर्थ है, तो अनुशासन का अर्थ क्या है? तो यहाँ लिखा हुआ अनुशासन का अर्थ है अपने को कुछ नियमों से बांध लेना और उन्हीं के अनुसार कार्य करना। तो यहाँ हो जाएगा उपरोक्त सभी। किन में अनुशासन का कोई महत्व नहीं होता है? तो वन्य जीवों में अनुशासन का कोई महत्व नहीं होता। किसके विकास के साथ अनुशासन का महत्व बढ़ता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सभ्यता और संस्कृति के विकास के साथ। सी ऑप्शन तीसरा का सी सही है। चौथा है उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक चुनिए। तो यहाँ पर अनुशासन पर ही जोर दिया गया तो यह हो जाएगा अनुशासन का महत्व, चौथा का ए। अब है निम्नलिखित गद्यांश को पढ़ना और हल करना। तो यहाँ है कविता में अब किस का जिक्र नहीं है? तो कविता में अब किस का जिक्र नहीं है? तो यहाँ लिखा हुआ है कविता में पेड़, चिड़िया, फूल, पौधे और मौसम का अब जिक्र नहीं है। तो यहाँ पर पेड़, फूल, मौसम है, तो ये सभी हो जाएगा। छठा है कविताएं हमेशा से किसका साथ देती रही है? तो यहाँ हम लोग देख सकते हैं कविता सदा सच बोलती है, सदा सत्य बोलती है मतलब यह सत्य का साथ देती है। सातवां है, कैसे लोग धन के बल पर सच को झुठला देते हैं? तो संवेदनहीन लोग, यहाँ देख सकते हैं संवेदनहीन लोग जो धन के बल पर सच झूठ को नकारते हुए जीवन जी रहे हैं। तो यहाँ हो जाएगा आपका सातवां का सी, संवेदनहीन। आठवां है, कविताएं किसका भांडा फोड़ देती है? तो झूठ का। नौवां है, रेडियो संचार का कौन सा माध्यम है? तो रेडियो हम लोग सुनते हैं तो इसलिए श्रवण। पत्रकारिता दिवस कब मनाया जाता है? तो तीस मई को। लोकतंत्र का चौथा पाया कहा जाता है तो मीडिया को। बारह, पत्रकार किस किस प्रकार के होते हैं? तो पूर्वकालीन, दीर्घकालीन, अंशकालीन, उपयुक्त सभी होंगे। तेरह है, छापे खाने का आविष्कार किसने किया था? तो गुटेनबर्ग ने किया था। झारखंड का प्रमुख समाचार पत्र है तो झारखंड में आप रहते हैं तो हिंदुस्तान भी है, प्रभात खबर भी है, दैनिक जागरण में, तो ये हो जाएगा डी ऑप्शन, ये सभी। पंद्रह है, संचार प्रक्रिया में प्राप्तकर्ता की प्रतिक्रिया को कहते हैं फीडबैक। प्राप्त संदेश का कूटवाचन कौन करता है? तो प्राप्तकर्ता करता है। सत्रह है, पाक्षिक पत्रिका का प्रकाशन कितने दिनों के अंतराल में होता है? पाक्षिक मतलब पंद्रह दिन, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही है, पंद्रह दिन। कहते हैं ना एक पक्ष चला गया। अठारह है, मुद्रण का आरंभ किस देश में हुआ था? तो यह चीन में हुआ था। अगला है, ये किताब का पैसेज है, पद्यांश, अब इससे हल करना सवाल को। विकल का अर्थ बताइए, तो विकल का अर्थ होता है बेचैन। किसने स्वयं को भागहीन कहा है? तो निराला जी ने अपने स्वयं को भागहीन कहा है। कहा कि निराला जी की बेटी मर गई थी, जिसके याद में ये कविता लिखे हैं। उपयुक्त पद्यांश के कवि कौन है? तो यह निराला यहाँ है, तो यहाँ पर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कवि का जीवन कैसा रहा है? तो बेटी मर गई है तो दुखपूर्ण ही रहा है, तो बाईस का सी हो जाएगा। कॉर्निया का गीत का रचनाकार कौन है? तो जयशंकर प्रसाद है। कॉर्निया का गीत कविता का केंद्रीय विषय क्या है? तो ये सभी, मतलब ए बी सी तीनों सही है, तो डी ऑप्शन सही है। सरोज स्मृति शीर्षक कविता में सरोज कौन है? तो निराला की पुत्री, जिसका देहांत हो गया था। कॉर्निया का गीत शीर्षक कविता किस नाटक से लिया गया है? तो चंद्रगुप्त से लिया गया है। मुक्त छंद के प्रवर्तक कवि के रूप में जाने जाते हैं तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तो सी ऑप्शन सही है।
अगला है ये गद्यांश को पढ़ना है और सवालों के हल करना है। तो 28 है, प्रस्तुत पंक्तियाँ किस पाठ से ली गई है? तो संबदिया से लिया गया है। गद्यांश में लक्ष्मी किसे कहा गया है? तो बड़ी बहुरिया को। बड़ी बहुरिया क्या खाकर गुजारा कर रही थी? तो भथुआ का साग, यहाँ देखिए लिखा हुआ, भथुआ का साग खाकर गुजारा कर रही थी। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश के लेखक कौन है? तो फणीश्वर नाथ रेणु। प्रेम घन या धन, प्रेम घन की छाया स्मृति किस विद्या की रचना है? तो यह संस्मरणात्मक निबंध है, मतलब संस्मरणात्मक। ठेले चुन लो पाठ में शेक्सपियर किस नाटक का उल्लेख करते हैं? तो मर्चेंट ऑफ वेनिस। संवदिया का अर्थ होता है संवाद पहुंचाने वाला। सत्य हरिश्चंद्र नाटक का मुख्य नायक कौन है? तो यहाँ क्वेश्चन में ही इसका आंसर है राजा हरिश्चंद्र। कोल्हू क्या होता है? तो कोल्हू का बैल तेल पेरता है, तेल निकालने का देसी यंत्र होता है कोल्हू। सूरदास की झोपड़ी किसने जलाई? तो भैरव ने जलाई, क्या कि उसको लग रहा था कि उसकी पत्नी और सूरदास में चक्कर चल रहा है। सूरदास की झोपड़ी शीर्षक पाठ में अंधा भिखारी है तो सूरदास। आटे की भांति राख को कौन बटोरा था? तो सूरदास बटोरा था, क्या कि उसका झोपड़ी को जला दिया था भैरव ने। और लास्ट क्वेश्चन है, झोपड़ी के आसपास सन्नाटा छा जाने का कारण क्या था? तो झोपड़ी का जलना। तो बच्चों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के बीच शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।